Hi everyone, welcome to Home's Kitchen. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मिठाई की एक ऐसी रेसिपी जिसको एक बार आप अगर बनाकर खा लेंगे तो बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। और बहुत ही सिंपल सी झटपट सी बनने वाली रेसिपी है। बहुत सारे Ingredients भी इसको बनाने के लिए नहीं चाहिए। 10 मिनट में ये रेसिपी आप बनाकर तैयार कर सकते हैं और उन्हीं चीज़ों से, उन्हीं Ingredients से ये रेसिपी बनाकर तैयार करेंगे जो हमेशा हमारे घर में अवेलेबल रहती है। तो चलिए जान लेते हैं इस झटपट बनने वाले डेजर्ट को कैसे बनाकर तैयार करना है। इस झटपट और डिलीशियस डेजर्ट को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में डाला है एक कप फुल क्रीम दूध, साथ में ही आधा कप मैंने ली है rabdi. हम मार्केट से जलेबी लेकर आए थे, जलेबी के साथ ये rabdi आई थी, बच गई। मैंने सोचा इसका यूज़ भी हम रेसिपी बनाने में कर लेते हैं। तो आधा कप मैंने दूध में डाला है rabdi. अगर आपके पास rabdi नहीं है तो आप दूध की क्वांटिटी बढ़ाकर ले सकते हैं, या फिर चार से पाँच चम्मच दूध में दो चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोलकर दूध में डाल दें और अच्छे से उसको उबाल कर पका लें। rabdi एकदम गाढ़ी बनेगी और जल्दी भी बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने दूध में rabdi मिक्स कर दी है। rabdi में खूब सारा केसर था इसलिए दूध का कलर चेंज हो गया है, येलो कलर हो गया है दूध का। अब दूध को हमने अच्छे से उबाल कर गाढ़ा कर लेना है। इसकी थिक कंसिस्टेंसी हमने कर लेनी है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, बीच में इसको चलाते भी रहेंगे। अब जब तक दूध की rabdi बनती है तब तक हम चाशनी बनाकर तैयार कर लेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक पैन में डाला है एक चौथाई कप चीनी और साथ में ही एक चौथाई कप मैंने इसमें पानी डाला है। अब मीडियम फ्लेम पर हमने चीनी को घुलने तक उबाल लेना है चाशनी को। अगर आपके पास पहले से बनी हुई चाशनी रखी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में ही हम दूध को भी चलाते रहेंगे ताकि दूध पैन पर चिपके ना। अब दूध में हमने थोड़ी सी चीनी भी डाल देनी है। मैंने दो छोटे चम्मच चीनी इसमें डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकती हैं। मिक्स कर देंगे चीनी को और बढ़िया से इसको गाढ़ा होने तक हमने पकाना है। बस बीच-बीच में चलाना ज़रूर है, नहीं तो जल जाएगी rabdi हमारी। इधर हमारी चीनी भी घुल चुकी है, डिज़ोल्व हो चुकी है। फ्रेंड्स, हमने एक या दो तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी को घुलने तक हमने चाशनी को उबालना है। बस हल्की सी ये चिपचिपी होनी चाहिए। तो मैंने इसको उबाल लिया है पूरा चार से पाँच मिनट तक चाशनी बनकर तैयार है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। इधर हमारी rabdi भी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है। इससे ज़्यादा थिक हमने rabdi को नहीं करना है। अब इसी स्टेज में हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। अगर आपको इलायची का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो आप अपनी मनपसंद दूसरा फ्लेवर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इलायची पाउडर को मिक्स करना है और 30 से 40 सेकंड्स तक इसको और हमने पका लेना है। 30 से 40 सेकंड्स तक पका लेने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। इसे ज़्यादा हमने rabdi को नहीं पकाना है, नहीं तो इसकी थिकनेस और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये देखिए हमारी जो rabdi है वो बनकर तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिए हैं रस। ये नॉर्मल रस है जो रेगुलर हम खाते हैं घर में चाय के साथ। अगर आपके पास रस नहीं है तो आप इनकी जगह पे बिस्किट भी यूज़ कर सकते हैं, पर बिस्किट मीठे ही लें, नमकीन बिस्किट यूज़ नहीं करने हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हमने मिठाई बनानी है, इसलिए मीठे बिस्किट ही यूज़ करें। अब मिठाई को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक स्क्वायर शेप का टिन लिया है। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जो भी आपके घर में अवेलेबल है। अब टिन में हमने रस की इस तरह से एक एक लेयर लगा देनी है। अब रस के ऊपर से डालेंगे चाशनी जो हमने बनाकर तैयार करी थी। फ्रेंड्स, चाशनी को हल्का सा गर्म करके ही लें। अगर चाशनी ठंडी हो गई है तो उसको थोड़ा सा गर्म कर लें और इस तरह से रस के ऊपर से डालें ताकि रस चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लें और बढ़िया तरीके से रस सॉगी हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। अब ऊपर से हमने डालनी है rabdi. चाशनी डालने के बाद हम डालेंगे rabdi. फ्रेंड्स, चाशनी और rabdi दोनों ही हमने गरम-गरम ही रस के ऊपर से डालनी है, ठंडा नहीं होने देना है। हमने बढ़िया तरीके से rabdi से कवर कर देना है रस को। अब rabdi डालकर फिर से हम वही प्रोसेस रिपीट करेंगे। फिर से हमें रस की एक लेयर लगानी है इस तरह से। रस के ऊपर डालेंगे चाशनी। बेहद ही डिलीशियस कमाल की ये डिज़र्ट बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स, एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चाशनी डालकर मैंने सारी rabdi रस के ऊपर डाल दी है। अब गार्निशिंग के लिए मैंने लिए हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने पिस्ता को कट करके लिया है। आप अपनी मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर गार्निश कर सकते हैं या फिर बिना गार्निशिंग के भी इनको खाया जा सकता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी और कमाल की ये डिज़र्ट बनकर तैयार होती है। अब दो से तीन घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। दो से तीन घंटे के बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन घंटे तक मैंने इसको फ्रिज में रखा है और बढ़िया तरीके से ये हमारे डिज़र्ट सेट हो चुकी है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस टेस्टी ये मिठाई बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। बढ़िया से रस ने चाशनी और rabdi को एब्जॉर्ब कर लिया है। ये देखिए, देखने में ही कितनी टेम्पटिंग लग रही है। तो फ्रेंड्स, एक बार तो इस मिठाई को ट्राई करना बनता है और जब भी आप ये रेसिपी बनाई अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।